Hello students, welcome to exams road और आज की class में हम solve करने वाले हैं exercise 1.2 से question number 3 explain why 7 into 11 into 13 plus 13 and 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 plus 5 are composite numbers explain करना है कि यह जो हमें दिया हुआ है कि यह composite number है यह हमें explain करना है composite number के case में हमने आपको fundamental theorem of arithmetic में यह बताया था कि जब भी कोई composite number होगा तो उसे हम किसमे express कर सकते हैं prime numbers के form में उसको prime factors के form में represent कर सकते हैं हैना कोई भी composite number अगर है तो उसे हम prime numbers के product के form में है उसको represent कर सकते हैं हमने पता है तो उसी चीज का यूज करेंगे और इस question को solve करने वाले हैं यह देखते हैं कि proceed कैसे करेंगे हम हमारे पास जो number given है that is 7 into 11 into 13 plus 13 पहले यह वाला number लेते हैं तो यह यहां तक तो चीज़े मल्टिप्लिकेशन में हैं और यहां प्लस होके फिर 13 है मतलब 13 यहां भी है 13 यहां भी है तो 13 जड़ा common ले लिए तो क्या value भजती है 7 into 11 plus 1 कोई problem यहां तक समझने में क्या कि हमने यहां पर addition की sign थी यहां थर्टीन है यहां थर्टीन है थर्टीन कॉमन ले लिया ठीक है फर्दर थर्टीन को as it is रहने दीजिए 7 into 11 is 77 और प्लस 1 तो 77 प्लस 1 इस 78 थर्टीन इंटू 78 अब आप देखें कि सेवेंटी थर्टीन क्या है थर्टीन एक प्राइम नंबर है अल्रेडी तो 78 को अगर आप प्राइम फेक्राइज करें 78 को तो 2 से कर सकते हैं यहां पर इवन नंबर है यूनिट डिजिट पर तो 2 से हो गा यह तो 2 3 जा 6 2 9 जा 18 ठीक है 2 3 6 हो गया 2 9 जा 18 फर्दर आप किस से कर सकते हैं 3 से 3 1 जा 3 2 जा 6 9 3 जा 3 3 जा 9 फर्दर आप करेंगे तो यह 13 आ गया तो 13 से सिर्फ वन टाइम जाएगा तो इट मींस दिस कैन भी रिटेन ऐस यह जो वैलू है इसको कैसे लिख सकते हैं 13 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 13 के फॉर्म में और 2 इंटू 3 इंटू 13 इंटू 13 और यह सारे नंबर्स क के प्रॉड़च्ट के फॉर्म में हैं तो हम क्या कह सकते हैं कि यह जो नंबर हमें डिवन यह क्या है एक कंपोजर मरा है बात समझ में आगी आपको कैसे सॉल्व करना है सिंपल है आपको बस ये शो कर देना है कि हमें जो ये numbers given है ना इनको हम prime factors के product के form में लिख सकते हैं फर्दर देखें second part में second part जो second number दिया हुआ है वो क्या है seven into six into five into four into three into two into one plus five यहां पर भी five है यहां पर भी five है सबसे पहले five common ले लिया तो seven into six into four into three into two into one plus one ठीक है कोई दिक्कत नहीं है आपर अच्छा multiply करते हैं two three just six six fours are twenty four है ना 24 और forty two twenty four और forty two का multiplication आप करेंगे तो four two is eight two two is a four eight four four just sixteen one four two is a eight one nine कितनी आगे value eight zero ten bracket के अंदर क्या value आगे one double zero eight plus one ठीक है अब आप add कर दी जो one double zero eight plus one you will get five into one double zero nine और अगर आप ध्यान से देखें तो यह भी एक क्या है प्राइम नंबर है five भी क्या है एक प्राइम नंबर है तो यह जो composite numbers है इन्हें हमें explain करना है कि यह composite number है तो composite numbers कौन से number होते हैं जिनकों हम प्राइम numbers के product के form में represent कर सकते हैं it means what seven into six into five into four into three into two into one plus five is a composite number सब्सक्राइब करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद सब्सक्राइब का बटन है उसे जरूर हिट करें लाइक करें वीडियो को और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें थैंक यू फॉर वाचिंग